सीरियल Zindagi Ki Mehek में शौर्य की अचानक डेथ से शौर्य और महक की लव स्टोरी पर लग गया है द एंड का ताला। जी हाँ, सही सुना आपने। सीरियल Zindagi Ki Mehek में शौर्य के अचानक से मौत हो गई है। महक की आंखों के आगे शौर्य की कार हवा में उल्टी हो गिरती है और उसका बहुत बुरा एक्सीडेंट हो जाता है और शौर्य वहीं पर मर जाता है। महक तो ये सब कुछ विश्वास ही नहीं कर पाती है कि उसकी आंखों के सामने शौर्य की कार का इतना बड़ा एक्सीडेंट हुआ है और उसकी गाड़ी धुआं धुआं हो जाती है। वैसे आपको बता दें कि ये सब कांता चाची ने अपने पार्टनर रतन के साथ प्लान किया था और उसकी वजह से ही आज शौर्य का ये एक्सीडेंट हो गया है और वो अब इस दुनिया में नहीं रहा। कांता चाची शौर्य और महक को एक दूसरे से दूर करना चाहती थी और वो अब इन्हें दूर करने के लिए इस हद तक गिर गई है कि उन्होंने उसका एक्सीडेंट ही करवा दिया और अब शौर्य परमानेंटली महक की लाइफ से चला गया है। और ऐसे में महक ने डिसाइड किया है कि वो कांता चाची को इसका सबक सिखा के रहेगी। महक अब नेगेटिव बन जाएगी और वो शौर्य की डेथ का बदला लेगी। अब देखते हैं कि कैसे महक शौर्य की डेथ का बदला लेती है कांता चाची से। पहले शो से जुड़ी सारी अपडेट्स जानने के लिए प्लीज सब सीरियल Zindagi Ki Mehek में शौर्य की अचानक डेथ से शौर्य और महक की लव स्टोरी पर लग गया है द एंड का ताला। जी हाँ, सही सुना आपने। सीरियल Zindagi Ki Mehek में शौर्य के अचानक से मौत हो गई है। महक की आंखों के आगे शौर्य की कार हवा में उल्टी हो गिरती है और उसका बहुत बुरा एक्सीडेंट हो जाता है और शौर्य वहीं पर मर जाता है। महक तो ये सब कुछ विश्वास ही नहीं कर पाती है कि उसकी आंखों के सामने शौर्य की कार का इतना बड़ा एक्सीडेंट हुआ है और उसकी गाड़ी धुआं धुआं हो जाती है। वैसे आपको बता दें कि ये सब कांता चाची ने अपने पार्टनर रतन के साथ प्लान किया था और उसकी वजह से ही आज शौर्य का ये एक्सीडेंट हो गया है और वो अब इस दुनिया में नहीं रहा। कांता चाची शौर्य और महक को एक दूसरे से दूर करना चाहती थी और वो अब इन्हें दूर करने के लिए इस हद तक गिर गई है कि उन्होंने उसका एक्सीडेंट ही करवा दिया और अब शौर्य परमानेंटली महक की लाइफ से चला गया है। और ऐसे में महक ने डिसाइड किया है कि वो कांता चाची को इसका सबक सिखा के रहेगी। महक अब नेगेटिव बन जाएगी और वो शौर्य की डेथ का बदला लेगी। अब देखते हैं कि कैसे महक शौर्य की डेथ का बदला लेती है कांता चाची से। पहले शो से जुड़ी सारी अपडेट्स जानने के लिए प्लीज सब।